डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, यहाँ पे आप जिनका पिक्चर देख रहे हैं, उम्मीद करता हूँ कि आप शायद आप इन्हें पहचानते होंगे। अगर आप नहीं पहचानते हैं तो ये श्री रामधारी सिंह दिनकर का पिक्चर है और ये हमारे देश के बहुत ही महान कवि रहे हैं। इन्हें राष्ट्र कवि होने का भी सम्मान प्राप्त है। तो इस चैप्टर में हम लोग इन्हीं के बारे में पढ़ाई करेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं इस चैप्टर में इनके बारे में क्या कुछ दिया हुआ है।
ये Class 5 का हिंदी बुक है और चैप्टर 18 है। चैप्टर का नाम है महाकवि दिनकर। तो दिनकर जी के बारे में दिया हुआ है, इसीलिए उन्हीं का नाम से दिया हुआ है दिनकर। दिनकर का अर्थ होता है सूर्य, सूर्य के समान जिनमें तेज हो, तो इसी के कारण जो है उनका नाम दिनकर दिया गया है। तो आइए हम लोग पढ़कर देखते हैं। आधुनिक युग के प्रमुख महाकवि दिनकर जी का पूरा नाम श्री रामधारी सिंह दिनकर था। दिनकर तो कवि का उपनाम था, जैसे भूषण और भारतेंदु। तो दिनकर जी का पूरा नाम यहाँ पे दिया हुआ है श्री रामधारी सिंह दिनकर, हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। और दिनकर जो है उनके नाम पे एक उपनाम दिया हुआ है, एक नाम जोड़ा हुआ है। जैसे कि भूषण का चैप्टर में उनका नाम भूषण दिया गया था और लोग उसको भूषण के नाम से ही जानने लगे। भारतेंदु, जैसे कि भारतेंदु जो है उपनाम दिया गया है। इसी तरह से मतलब यह हुआ कि हरिश्चंद्र जी भारतेंदु थे, तो उनके साथ हरिश्चंद्र जी के साथ भारतेंदु उपनाम जोड़ा गया। भारत के चंद्र थे, मतलब जिनमें चांद की तरह शीतलता हो, तो इसलिए उनको नाम दिया गया भारतेंदु। रामधारी सिंह तो दिनकर थे, यानी सूर्य, मतलब जिनका गुण सूर्य की तरह हो। चंद्र में शीतलता होती है और सूर्य में तेजस्विता। दिनकर जी की कविता में सूर्य का तेज और योज है, इसलिए उन्होंने लिखा है। अब उनका नाम दिनकर दिया गया। दिनकर उनका नाम इसलिए दिया गया कि उनके द्वारा रचित जो कविताएं हैं उसे पढ़कर ऐसा लगता है कि उसमें सूर्य का तेज है, इसलिए उनका नाम दिनकर दिया गया। इसलिए उन्होंने लिखा है, उदयाचल पर आलोक सरासन ताने, आया मैं उज्जवल गीत विभा के गाने। यहाँ पे उसका अर्थ भी दिया हुआ है, अर्थात सूर्य पूर्व की उदयाचल पर प्रकाश का धनुष ताने आते हैं, अंधकार मिटाकर प्रकाश फैला देते हैं। कवि भी सूर्य के समान पूर्व दिशा में विभा आनी प्रकाश का गीत गाने आया। जिस तरह से पूरब से सूर्य उगता है प्रकाश फैलाते हुए, अंधकार को मिटाते हुए, उसी तरह से कवि बतलाते हैं कि उसी तरह से मैं पूरब से आया हूँ और प्रकाश का गीत गाने आया हूँ, मतलब ज्ञान की ज्योति फैलाने आया हूँ। और आगे दिनकर जी के बारे में दिया हुआ है, दिनकर जी का जन्म पूर्व दिशा में ही हुआ। बिहार प्रदेश के बेगूसराय जिले के गंगा तटवर्ती सिमरिया में उन्होंने जन्म लिया। तो बिहार में ही हुआ है उनका जन्म, बेगूसराय जिले में। एक किसान के घर में जन्म लिया। गंगा तट और खेतों की हरियाली के बीच दिनकर का बचपन बीता। उनके पिता जो थे वो किसान थे।
तो इसीलिए जो है खेतों की हरियाली, खेती करते थे तो वो गंगा के तट पे रहते थे और खेतों की हरियाली के बीच में ही उसका जीवन बीता। बिहार के अधिकतर क्षेत्र में गंगा का मिट्टी होता है, जिसके कारण वहाँ पे खेती काफ़ी अच्छी होती है, इसीलिए खेतों की हरियाली के बीच उनका जीवन बीता, ऐसा बतलाया जा रहा है। सन 1908 ईस्वी में जन्म लेकर दिनकर जी ने गांव की पाठशाला में पढ़ाई आरंभ की। उनकी पढ़ाई पटना कॉलेज में पूरी हुई। 1908 ईस्वी में उनका जन्म हुआ था और गांव में ही वे पढ़े और कॉलेज में जो है पटना में पढ़ाई उनकी खत्म हुई। सन 1932 ईस्वी में इतिहास विषय लेकर बीए ऑनर्स की परीक्षा उत्तीर्ण हुए। जब बीए में ग्रेजुएशन जब किया जाता है तो उसमें कोई एक ऑनर्स सब्जेक्ट रखा जाता है, तो वे इतिहास रखे थे, हिस्ट्री का सब्जेक्ट रखे थे, लेकिन देखिए कि पढ़ाई वो हिस्ट्री का किए और हिंदी में विद्वान हो गए, ऐसा होता है। बचपन में गंगा की लहरों और गांव की हरियाली को देखना और किशोर होने पर गांधी जी के स्वराज आंदोलन की गूंज सुनना, इन दो बातों का प्रभाव पड़ा। उस समय जब वे छोटे थे तो हरियाली के बीच थे, गंगा नदी के लहरों को देखते थे, और जब थोड़े से बड़े हुए, किशोरावस्था में हुए, तो उनको उस समय हमारा देश गुलाम था तो आंदोलन चला करता था, तो गांधी जी का ये आंदोलन उस समय चलाते थे, तो आंदोलन का गूंज जो है उसका आवाज़ उनको सुनाई पड़ता था। जब वे मोकामा हाई स्कूल में पढ़ रहे थे तो मैथिली शरण गुप्त की भारत भारती और राम नरेश त्रिपाठी रचित पथिक नामक काव्य पढ़ने का अवसर मिला। जब वे मोकामा हाई स्कूल में पढ़ रहे थे तो उस दौरान जो है उनको मैथिली शरण गुप्त की भारत भारती और राम नरेश त्रिपाठी की काव्य जो है पथिक उनको पढ़ने का मौका मिल गया और उन्होंने वहाँ पे पढ़ा और इससे वे काफ़ी प्रभावित हुए। इन दोनों कवियों का इन पर प्रभाव पड़ा। फलतः रामधारी सिंह ने राष्ट्रीय भावना की कविताओं को लिखना शुरू किया। कहते हैं कि जिसमें जिस तरह की कला होती है, जिस तरह की प्रतिभा होती है, वो उस ओर खुद ब खुद ढल जाता है। तो इनमें कविता लिखने की प्रतिभा थी, इसीलिए जब उनकी कविताओं को पढ़े तो स्वयं इनके अंदर से कविताएं निकलने लगी। मैट्रिक पास करने के बाद सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में सरदार पटेल के बारदोली सत्याग्रह पर उनका बारदोली विजय नामक काव्य छपा। अब देखिए कि जब आंदोलन चल रहा था तो उस समय जो है अपनी कविताओं को ये लिखने लगे, कविताओं का रचना करने लगे और उस समय बारदोली विजय नाम का काव्य छप गया उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। और 1930 में प्रणभंग नामक काव्य छप गया। जब एक एक करके जब ये कविताएं लिख रहे हैं और जब लोग उसको पसंद कर रहे हैं तो ये सब कविताएं छपने लगा। पर उनकी प्रथम प्रौढ़ रचना रेणुका सन 1935 ईस्वी में छपी। प्रौढ़ रचना मतलब बहुत पहले इस कविता का वो रचना कर चुके थे रेणुका का, लेकिन अभी तक छपा नहीं था। लेकिन काफ़ी समय बाद जो है 1935 ईस्वी में ये भी छप गया रेणुका। सन उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में इनका प्रसिद्ध काव्य हुंकार प्रकाशित हो गया और तब रामधारी सिंह दिनकर देश के कवि के जब उनके द्वारा रचित कविता हुंकार उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में छप गया तो वे पूरे देश में एक प्रसिद्ध कवि के रूप में जाने जाने लगे। हुंकार का कवि देश के संघर्ष का तेजस्वी कवि है, ऐसा वे प्रसिद्ध हो गए कि वे काफ़ी संघर्ष कर रहे हैं। दिनकर जी आजीविका के लिए नौकरी भी कर रहे थे। आरंभ में तो शिक्षक थे, बाद में सरकारी नौकरी की, साथ ही देश की स्वाधीनता के लिए ओजपूर्ण कविता लिख रहे थे। देश की स्वाधीनता मतलब उस समय हमारा देश गुलाम था और आज़ाद होने के लिए लगातार संघर्ष कर रहा था। तो दिनकर जी ने अपनी आजीविका, अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए नौकरी किए, सरकारी नौकरी भी किए। जब देश आज़ाद हो गया तो कॉलेज में वे हिंदी के आचार्य मतलब हिंदी के टीचर बन गए। बीए ऑनर्स के शिक्षा के बाद भी वे कॉलेज के प्रोफेसर बने रहे। अब कॉलेज में कॉलेज के टीचर को प्रोफेसर बोला जाता है, तो वे जब बीए कर लिए फिर भी जो है वो प्रोफेसर कॉलेज में बने रहे, क्योंकि उनकी योग्यता तो एक विद्वान महाकवि की हो गई थी। उतने समय में वे एक महान विद्वान महाकवि हो गए थे। इनकी राष्ट्र सेवा से प्रसन्न होकर भारत सरकार ने उन्हें राज्यसभा का सदस्य बनाया। वे जो है उनको राज्यसभा के सदस्य बना लिए भारत सरकार ने, क्योंकि वे देश के लिए ही काम कर रहे थे। राष्ट्रकवि गुप्त जी की मृत्यु के बाद दिनकर जी राष्ट्रकवि के पद पर प्रतिष्ठित हुए। राष्ट्रकवि गुप्त जी, गुप्त जी मैथिली शरण गुप्त जी की बात कर रहा है यहाँ पे, राष्ट्रकवि वे थे और जब उनकी मृत्यु हो गई तो राष्ट्रकवि का पद दिनकर जी को दे दिया गया, वे इस पद पे प्रतिष्ठित हो गए। दिनकर जी ने संसार में युद्ध की समस्या पर कुरुक्षेत्र नामक काव्य लिखा। यह काव्य पुरस्कार से सम्मानित हुआ। अब वे युद्ध की समस्या, युद्ध के दौरान क्या समस्याएं आती है, इसी नाम से कुरुक्षेत्र नाम का काव्य उन्होंने लिखा और यह काव्य इतनी अच्छी थी कि उन्हें सम्मान प्राप्त हुआ। बाद में उन्होंने महाभारत के एक प्रसिद्ध पात्र वीर कर्ण के जीवन पर रश्मि रथी नामक काव्य लिखा। बाद में वह महाभारत से एक ऐसे पात्र को उठा लिए और उनके बारे में उनको काफ़ी सारी जानकारी होगा, इसीलिए वे उस पात्र को लिए, वीर कर्ण को लिए और उनके जीवन की व्यथा, उनके जीवन की कई सारी घटनाओं के बारे में अपने काव्य में लिखे, जिसमें से यहाँ कुछ बतलाया जा रहा है कि कर्ण छोटी जाति का सूतपुत्र माना जाता था। हालांकि बाद में सबको पता चला कि वो सूतपुत्र नहीं था, लेकिन फिर भी उसे माना जाता था कि वो सूतपुत्र है। सभी उसको हीन भाव से देखते थे, पर कर्ण हीन नहीं बना रहा, वह आगे बढ़ता रहा। वह अंग का राजा बना, यानी मुंगेर भागलपुर के क्षेत्र का राजा बनकर अंगेश कहलाया। अब कर्ण के बारे में यहाँ थोड़ा सा बतलाया हुआ है कि उन्हें सूतपुत्र माना जाता था, लोग उसको हीन भाव से, हीन दृष्टि से देखते थे, उसे छोटा समझते थे, लेकिन कर्ण इस बात को नहीं मानते थे। वे अपने आप को हीन नहीं समझते थे, वे हमेशा अपने आप को वीर समझते थे और एक वीर की तरह रहते थे। इस कारण उन्हें अंग देश का राजा बनाया गया और वे अंगेश के नाम से जाना जाने लगे। वह वीर था, वह दानी था, पर उसे मजबूरी में दुर्योधन का साथ देना पड़ा। कर्ण हालांकि जानता था कि दुर्योधन अधर्म के रास्ते में चल रहा है, फिर भी वो उसका मित्र था और मित्र का साथ देना उसका धर्म था। इसलिए चाहे दुर्योधन अधर्म कर रहा हो, लेकिन वो अपना धर्म निभा रहा था, क्योंकि उसे उसका साथ निभाना था, यही उसका धर्म था।
यही कथा रश्मि रथी में कही गई है। इससे गुणों के आधार पर समतापूर्ण समाज के गठन का संदेश मिलता है। तो यहाँ पे बतलाया जाता है कि वो नीच जाति का था, वो सुत सुत पुत्र था, तो इसका ऐसा मतलब नहीं कि उसे सम्मान नहीं मिलना चाहिए। सम्मान उसके गुणों से मिलना चाहिए। जाति की वजह से किसी को सम्मान मिले ये सही नहीं है। उसके गुण क्या है इसके वजह से सम्मान मिलना चाहिए। लेकिन आज भी हमारे देश में यही व्याप्त है। आज भी लोग जातीयता को एक वैल्यू देते हैं और आज भी हमारे देश में ऐसा कल्चर बना हुआ है जो अभी भी समाप्त नहीं हुआ है। जाति पाति का नाम लेकर बहुत सारे ऐसे चीज़ होते हैं जो नहीं होने चाहिए। निस्संदेह दिनकर जी ने हिंदी काव्य को आगे बढ़ाया है। देशभक्ति, दीन दुखी के प्रति करुणा और मानवतावाद कवि की कविताओं की विशेषताएं हैं। इसमें कोई संदेह की बात नहीं है कि दिनकर जी ने हिंदी काव्य को आगे बढ़ाया है। दिनकर जी ने देशभक्ति की कविताएं, दीन दुखियों के प्रति करुण भाव वाली कविताएं, इस तरह के कविताओं की रचना किए हैं। और एक कवि के लिए उसकी कलम, उसके शब्द ही एक हथियार की तरह होती है। जब चीन ने सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया तो राष्ट्रकवि दिनकर जी की लेखनी हुंकार कर उठी। देश को जगाने के लिए उनका काव्य आया परशुराम की प्रतीक्षा। बिहार प्रदेश के दोनों प्रमुख कवि दिनकर और नेपाली अपनी कविताओं से देश को जगा रहे थे। सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में चीन भारत पर आक्रमण किया था और उस समय राष्ट्रकवि दिनकर जी परशुराम की प्रतीक्षा नाम का एक काव्य लिखे और उससे देश को जगाने का प्रयास करते रहे। उस समय और एक कवि थे जिनका नाम नेपाली जी करके आता है, तो वे भी वही कार्य कर रहे थे, दिनकर जी की तरह ही देश को जगाने के लिए अपने काव्य की रचना कर रहे थे। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग नंबर वन में पढ़ें और समझें, यहाँ पे शब्दार्थ दिया रहता है, आप इसको जरूर एक दो बार पढ़ लें, इसको याद कर लें। क्वेश्चन नंबर टू, इन शब्दों के विलोम शब्द लिखें, तो इसका उल्टा शब्द लिखना है। इन शब्दों की वर्तनी ठीक करें, या गलती लिखा हुआ है इसको ठीक करना है, सही लिखना है। और क्वेश्चन नंबर फोर, सोचें और बताएं, ये इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। ये है चैप्टर 18 का question answer. Question number two, इन शब्दों के विलोम शब्द लिखें, तो यहाँ पे उल्टा शब्द लिखने के लिए कहा गया है, जैसे आधुनिक का प्राचीन हो गया, शीतल, उष्म, पूर्व, पश्चिम, जन्म, मृत्यु, उत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण, इस तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे वर्तनी शुद्ध करें, मतलब सही से लिखने के लिए कहा गया है। यहाँ पे शब्द को सही से लिख दिया गया है। और क्वेश्चन नंबर फोर, सोचें और बताएं, दिनकर किस काल के कवि हैं? दिनकर आधुनिक काल के कवि हैं। दिनकर का पूरा नाम क्या है? श्री रामधारी सिंह दिनकर। इन्हें दिनकर क्यों कहा गया? इनकी कविता में सूर्य की तेज और ओज है, इसलिए इन्हें दिनकर कहा गया। इन पर देशभक्ति का प्रभाव कैसे पड़ा? जब इन्होंने मैथिली शरण गुप्त की भारत भारती और नरेश त्रिपाठी के पथिक नामक काव्य पढ़े, तब से इन पर देशभक्ति का प्रभाव पड़ा। दिनकर जी के तीन प्रमुख काव्यों के नाम बताएं। इनके प्रमुख काव्य हैं प्रणभंग, रेणुका एवं हुंकार।
दिनकर जी ने देश की आज़ादी, मानवता की समस्या और कर्ण चरित्र पर कौन-कौन से काव्य लिखे? इन्होंने देश की आज़ादी पर हुंकार, मानवता की समस्या पर कुरुक्षेत्र तथा कर्ण चरित्र पर रश्मि रथी काव्य लिखे हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।